नमस्कार, आदाब, सलाम। मैं हूं Mohan Gopinath और आप सुन रहे हैं Sangg Geet Ke Sitare, presented by Eplog Media. आजकल जो है फिल्म की किस्मत वीकेंड के कलेक्शंस में ही तय हो जाती है। गए वो दिन जब धीरे धीरे फिल्म पिकअप होती थी और फिर सिल्वर जुबली यानी 25 हफ्ते या गोल्डन जुबली यानी 50 हफ्ते मनाती थी, कभी-कभी तो एक ही थिएटर में। पर क्या आपने सोचा कि एक महान बाप के गुणी बेटे ने जब अपनी पहली फिल्म लिखी तो उसने क्या अनुमान लगाया होगा कि कितने दिन चलेगी? शायद आम लोगों की तरह उसने भी प्रार्थना की होगी कि 25 हफ्ते चल जाए तो नैया पार हो जाए। कोई सपने में भी ये सोच नहीं सकता था कि वो पहली फिल्म 25 साल चलेगी और वो भी एक ही थिएटर में। जी हां, आपने ठीक सुना, 25 साल। और इतना पसंद किया लोगों ने उस पिक्चर को कि मानो पिक्चर खुद अपने ऑडियंस से कह रही हो, हो गया है तुझको तो प्यार सजना, लाख कर ले तू इनकार सजना। और इसी से जुड़ी है आज की फिल्म यानी दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे। कहते हैं फिल्म एक्टर, एक्ट्रेस या डायरेक्टर से कम और नीयत से ज्यादा बनती है। और जब नीयत बिल्कुल साफ हो तो बेहतरीन मेहंदी की तरह रंग लाती है। शुरुआत ये है कि फिल्म का टाइटल, जो खुद एक बहुत प्रसिद्ध गाना था फ्रॉम द फिल्म चोर मचाए शोर इन 1974, सजेस्ट किया था किरण खेर ने। और एक मजेदार बात यह है कि 1980 में भी यही टाइटल की पिक्चर बनी थी जिसके एक्टर्स थे बीना, देश गौतम और तारीख। क्या आप जानते हैं कि DDLJ के लिए पहले अप्रोच किए गए सैफ अली खान किसी कारणवश वो न कर सके जिसके वजह से शाहरुख आए। और देखिए जनाब, ये फिल्म बन गई उनकी लैंडमार्क मूवी। एक वक्त ये भी ख्याल आया कि राज का किरदार famous American actor Tom Cruise से करवाया जाए, पर यश चोपड़ा ने ये आइडिया खारिज कर दिया। शाहरुख ने स्क्रिप्ट के लिए तो हामी भर दी, पर सिर्फ यश चोपड़ा जी के रिस्पेक्ट के लिए, वरना उनका इमेज उन दिनों एक एंटी हीरो का था, जैसे डर, बाजीगर और अंजाम। और सोच रहे थे कि ये बहुत वीक सा हीरो है, सिर्फ लड़की का पीछा करता है, गाने गाता है, फैमिली वालों को पटाने की कोशिश करता है, कोई मर्दों वाली बात है ही नहीं। और इनिशियली इस पिक्चर में कोई फाइट सीन थी ही नहीं, पर शाहरुख के जिद पर लास्ट मिनट में जो स्टेशन में फाइट होती है ना, वो डाली गई।
शाहरुख और काजोल तब तक एक हॉट पेयर बन चुके थे। बाजीगर और करण अर्जुन रिलीज हो चुकी थी और दोनों सुपरहिट। काजोल को यशराज की ये दिल्लगी में लोगों ने काफी सराहा था और इसलिए उस प्रोडक्शन हाउस के साथ एक कंफर्ट फैक्टर भी थी। और फिर सपोर्टिंग स्टारकास्ट भी एक से बढ़कर एक थे, जैसे Amrish Puri, Anupam Kher, Farida Jalal, हिमानी शिवपुरी, Satish Shah, परमीत सेठी और Mandira Bedi. मैं मानता हूं कि यह फिल्म सही मायने में एक क्रॉसओवर सिनेमा थी। इसके पहले हिंदुस्तानियों को और एनआरआईज को एक धागे में बांधने वाली फिल्म कभी बनी ही नहीं थी। इसका कारण यह भी था कि लंदन, पेरिस, स्विट्जरलैंड में शूट करते हुए भी ये फिल्म हिंदुस्तानी तहजीब का साथ नहीं छोड़ती और फिल्म का इतना असर हुआ कि 1995 से लेकर आज तक हर प्रेमी अपने आप को Raj-Simran ही मानते हैं। वैसे Aditya Chopra ने यह नाम राज अपने गुरु राज कपूर पे रखा था, जो खुद भी जाती जिंदगी में रोमांटिक थे। फिल्म में 6 गाने हैं। गीतकार थे AnandBakshi और संगीत दिया उभरते नवयुवक जतिन ललित ने, जिनके ये कैरियर का ये सबसे बड़ा ब्रेक था। AnandBakshi और यशराज की जोड़ी का भी एक इंटरेस्टिंग सा किस्सा है। जब तक साहिर लुधियानवी जिंदा थे तब तक यश चोपड़ा ने बतौर अपने फेवरेट लिरिसिस्ट के किसी की ओर देखा तक नहीं, पर उनके इंतकाल के बाद जावेद अख्तर सिलसिला में, मजरूह सुल्तानपुरी सवाल पिक्चर में, निदा फाजली नाखुदा में और शाहरियार को फासले में गाने लिखवाए थे। चांदनी पिक्चर की 8 गानों की अपार सफलता के बाद AnandBakshi यश चोपड़ा के फेवरेट बन गए। पहला गाना है मेरे ख्वाबों में जो आए। हर लड़की जो 16-17 साल की होती है अपने एक जीवन साथी या प्रेमी के बारे में कुछ ख्वाब बुनती है। कमाल यह है कि वो इनोसेंस जिस आवाज की है, यानी लता जी की, वो तब 70 साल की थी। कहा जाता है कि काजोल खुश नहीं थी कि आधे से ज्यादा गाना उन्हें एक तौलिया लपेट के करना पड़ा, पर डायरेक्टर Aditya Chopra के यह मानना था कि इस गाने को इसी रूप में फिल्माया जाएगा और इस गाने के 24 अंतरे रिजेक्ट कर दिए थे जो AnandBakshi ने लिखे थे। ये बतलाता है एक गुणी लिरिसिस्ट होने के अलावा बख्शी साहब सचमुच में ये मानते थे कि फिल्म के कप्तान और कोई नहीं बल्कि डायरेक्टर है।
दूसरा गाना है रुक जा ओ दिल दीवाने। इस गाने की कोरियोग्राफी भी सरोज खान ही करने वाली थी, पर Aditya Chopra के साथ कुछ अनबन की वजह से वो नहीं कर सकी। तुरंत शाहरुख ने फराह खान को बुलाया, जो उनके बहुत सारे गाने कोरियोग्राफ कर रही थी, और एक वेस्टर्न सा एक डांस नंबर तैयार किया गया, क्योंकि फिल्म में ये पेरिस के एक क्लब में है और गाने के अंत में शाहरुख काजोल को नीचे जमीन पे गिरा देते हैं। काजोल को इसके बारे में पता ही नहीं था और जो रिएक्शन आता है और जो देखते हैं आप, वो बिल्कुल नेचुरल और स्पॉन्टेनियस है। तीसरा गाना है जरा सा झूम लूं मैं। ऐसा कहते हैं कि आशा भोसले बहुत प्रशंसक थी नए music डायरेक्टर्स जतिन ललित की, और उन्होंने ही यश चोपड़ा से मिलवाया। जतिन ललित ने फौरन इस मौके का फायदा उठाया और पहला गाना जो सुनाया यश जी को वो था मेहंदी लगा के रखना। यश जी खुश हुए और साइन कर लिया जतिन ललित को इस पिक्चर के लिए। अब ये तो जग जाहिर है कि लता जी यश जी को अपना छोटा भाई मानती थी और घरेलू रिश्ते थे, पर अपना आभार व्यक्त करते हुए जतिन ललित ने यह गाना आशा जी से गवाया, जो इस गाने की नोटिनेस को उछालता है अपनी आवाज की खनक से। साथ दे रहे हैं अभिजीत भट्टाचार्य। चौथा गाना है हो गया है तुझको तो प्यार सजना। इस गाने में एक कांस्टेंट मैंडोलिन पीस है जो फिल्म में टाइम टाइम पर सुनाई देती है। इस मैंडोलिन पीस की भी एक दिलचस्प कहानी है। मैंडोलिन ये इंस्ट्रूमेंट दरअसल इटली की देन है विश्व को, और मोजार्ट के अपार ख्याति के बाद 1787 में डॉन जियोवनी नाम का एक म्यूजिकल ड्रामा कमीशन की गई। इसका किरदार निभाया था एक बेहद ही हैंडसम एक्टर ने जिसका नाम था लुइगी बैसी। और जब जब उसे किसी हसीना को रिझाना होता, वो मैंडोलिन पे एक पीस बजाकर करते अपनी बाहें फैला। क्या पता शायद आदित्य चोपड़ा के मन में भी यही ख्याल आया हो। फिल्म का नायक राज, जो वैसे तो जिंदगी में मस्तीखोर है पर छिछोरा नहीं, तो अगर उसे एक लड़की को यह दर्शाना हो कि उससे प्यार है तो मैंडोलिन से बेहतर कौन सी इंस्ट्रूमेंट है। और इसी फिल्म से शाहरुख की बाहें फैलाने की जो आदत है रोमांटिक सीन्स में या गाने में, वो नोटिस की गई। पांचवा गाना इस फिल्म की नब्ज है। बरसों पहले कविराज शैलेंद्र लिख चुके थे, लाख लुभाए महल पराए, अपना घर फिर अपना घर है। फिल्म जिस देश में गंगा बहती है।
वैसे ही आप विदेश भर कहीं भी घूम आइए, घर की मिट्टी की एक अलग ही महक है। ये फिल्म ठाकुर बलदेव सिंह यानी Amrish Puri की फैमिली जब सब कुछ छोड़ छाड़ कर लंदन से इंडिया आते हैं, तब एक अहम मोमेंट में फिल्म में दर्शाया गया है। इस गाने को गाया है मनप्रीत कौर और पमेला चोपड़ा ने। पमेला चोपड़ा यश जी की पत्नी है और हर इंटरव्यू में वो अपनी फिल्मी सफलता का यश उनको देते हैं कि कैसे मुश्किल से मुश्किल हालातों में भी वो अपने पति का कंधे से कंधा मिलाकर खड़ी रही। और पमेला जी को गाने का बड़ा शौक था, तो जब जब यश जी के फिल्मों में मौका मिलता एक गाना जरूर देते थे। छठवां गाना है मेहंदी लगा के रखना। गाने की लोकप्रियता देखिए कि आज तक कोई शादी ब्याह कंप्लीट ही नहीं है इस गाने के बिना। पूरा गाना शूट किया गया महबूब स्टूडियोज में। और ऐसा कहा जाता है कि काजोल अपने हरे ड्रेस जो इस गाने में है उससे इतनी खुश हुई कि खुद की शादी में भी उन्होंने ग्रीन साड़ी ही पहनी मंगलसूत्र रस्म के वक्त। एक और बहुत यादगार सीन जो इस गाने में आता है वो ये है, जब Amrish Puri अपनी फिल्म में जो माँ है अचला सचदेव की तरफ देखकर ये गाते हैं, ए मेरी ज़ोहरा जबी तुझे मालूम नहीं। ये वही अचला सचदेव है जो ओरिजिनल गाना जो वक्त पिक्चर में था उसमें थी। वक्त 1965 की रिलीज है और उसके डायरेक्टर थे यश चोपड़ा। इस गाने के लिए उदित नारायण को सर्वश्रेष्ठ मेल प्लेबैक सिंगर से नवाजा गया। आखिरी गाना मतलब फिल्म का सबसे पॉपुलर ट्रैक, तुझे देखा तो ये जाना सनम। फिल्म में यूं तो हम कहेंगे कि उदित नारायण डोमिनेटेड सॉन्ग्स हैं, पर एक जो गाना कुमार सानू ने गाया वो काफी था लोगों के दिलों में राज करने के लिए। ये तो बहुत जाहिर सी बात होगी कि AnandBakshi ने सैकड़ों गाने लिखे होंगे प्यार इस इमोशन पर, पर उनकी भी अगर टॉप टेन लिस्ट बनाई जाए तो मेरे ख्याल में ये गाना उसमें शामिल होगा। मेरे आंखों में आंसू तेरे आ गए, मुस्कुराने लगे सारे गम। इन लाइनों में जो तड़प है दो प्रेमियों के बीच, वो बार बार सुना जा सकता है। ऐसी पिक्चरें कम ही बनती हैं जो मॉडर्न होते हुए भी अपनी हिंदुस्तानी होने की रूह नहीं छोड़ती। Amrish Puri ने अपना किरदार ठाकुर बलदेव सिंह अपने पिताजी पे आधारित किया था, पर ट्रेडिशनल होते हुए भी अपनी बेटी के यूरोप जाने के सपने को हामी भरते हैं।
दुकान से घर पे आते ही वो कुंदन लाल सहगल, जो 1930s और 40s के सबसे बड़े सिंगिंग सुपरस्टार थे, उनके गाने सुनते हैं। शाहरुख बेहद प्यार तो करता है काजोल से, पर हमेशा कहता है कि मां बाप के आशीर्वाद जरूरी है इस रिश्ते को सफल होने के लिए, और मैं तुम्हें भगा के नहीं ले जाऊंगा। परमीत सेठी जो काजोल का मंगेतर होता है फिल्म में, वो भी मूल रूप से एक अच्छा आदमी है, पर सिर्फ प्यार के हाथों मजबूर है। परमीत सेठी के बदले अरमान कोहली को उनका रोल ऑफर किया गया था। यह फिल्म परमीत और Mandira Bedi की डेब्यू फिल्म्स थी। Mandira Bedi को विश्व ख्याति मिली बतौर क्रिकेट प्रेजेंटर के रूप में ड्यूरिंग द 2003 वर्ल्ड कप। यूं समझ लीजिए, छोटे से छोटे किरदार को भी इस फिल्म में जितनी इंपॉर्टेंस मिली है वो एक मास्टर क्लास कहा जा सकता है। मसलन शाहरुख के दोस्त जिनके नाम थे Karan Johar और अर्जुन सबलोक, जिन्हें भी काफी पॉपुलैरिटी मिली आगे। हैरानगी की बात यह है कि इतना सब Aditya Chopra ने अपनी पहली फिल्म में मैनेज कैसे किया। काजोल का नाम जो इस पिक्चर में है वो है सिमरन। ये एक पंजाबी नाम है जो संस्कृत शब्द स्मरण यानी याद से लिया गया। अब भी क्या आपको शक है कि इस पिक्चर को इतना क्यों याद किया जाता है? और किसी कारण से आप ये फिल्म भूल भी जाएं तो मैं यही कहूंगा, बड़े-बड़े देशों में ऐसी छोटी-छोटी बातें होती रहती हैं सेनोरिटा। इस एपिसोड में बस इतना ही। सब्सक्राइब करने ना भूलें ऑन Eplog Media website या फिर आपके फेवरेट पॉडकास्ट स्ट्रीमिंग ऐप्स जैसे Apple podcast, JioSaavn, Google podcast, Spotify. और अगर आप Apple Podcasts इस्तेमाल करते हैं तो रेट और रिव्यू कीजिए Sangg Geet Ke Sitare.